इस वीडियो में है क्लास टेंथ के एक्सरसाइज 4.3 का क्वेश्चन नंबर 9। क्वेश्चन में दिया है two water taps together can fill a tank in nine is to three upon eight hours. The tap of larger diameter takes ten hours less than the smaller one to fill the tank separately. Find the time in which each tap can separately fill the tank. दो वाटर टैप्स यानी कि पानी के नल हैं, दोनों इकट्ठा मिलकर किसी टैंक को nine is to three upon eight hours इतने टाइम में फिल करते हैं, भरते हैं। अगर दोनों सेपरेटली वर्क करें, अलग-अलग काम करें, तो लार्जर डायमीटर वाला जो टैप है वो 10 आवर्स लेस यानी कि 10 घंटे का कम टाइम लेता है स्मॉलर डायमीटर वाले टैप से। हमें फाइंड करना है दोनों टैप अगर अलग-अलग वर्क करते हैं तो कितना कितना टाइम लेंगे टैंक को फिल करने में। सो सॉल्यूशन स्टार्ट होता है यहाँ से, जो भी हमें फाइंड करना है उसी को लेट कर लेंगे। सो यहाँ पर मैं लिखता हूँ let the time taken by smaller tap. Let कर लेते हैं स्मॉलर टैप टैंक को भरने में टाइम लेती है गाइज एक्स आवर्स का। अगर स्मॉलर टैप एक्स आवर्स का टाइम लेती है then the time taken by larger tap, larger tap कितना टाइम लेगी, 10 आवर्स लेस, इस वाले से 10 घंटे का कम टाइम लेगी। तो यहां पर आ जाएगा गाइज एक्स माइनस में 10 आवर्स। स्मॉलर टैप टैंक को फिल करने में लेगी एक्स आवर्स का टाइम, लार्जर टैप लेगी एक्स माइनस 10 आवर्स का टाइम। और अगर ये दोनों एक साथ मिलकर टैंक को भरती हैं तो उसके लिए हमें टाइम दिया गया है nine is to three upon eight hours. So यहाँ पर मैं लिखता हूँ time taken to fill the tank together. अगर दोनों इकट्ठा मिलकर टैंक को फिल करती हैं तो उन्हें टाइम लगता है इतना। सो यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ इसे nine is to three upon में एट। ये यहाँ पर मिक्स फ्रैक्शन में है, सो इसको चेंज करेंगे। चेंज करना बिल्कुल सिंपल होता है गाइज। यहाँ पर डिनोमिनेटर में 8 है, 8 को 9 से इससे मल्टीप्लाई कर देंगे, एट नाइन ज़ा सेवेंटी टू, जो भी आया है उसमें ऊपर वाली वैल्यू प्लस कर देंगे। एट नाइन ज़ा सेवेंटी टू प्लस में 3, ये हो जाएगा गाइज 75 और डिनोमिनेटर में 8 एज इट इज। ये मिक्स फ्रैक्शन में था, इसको हमने चेंज कर दिया इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में। इन तीनों पॉइंट के बाद इक्वेशन बनाने के लिए हमें 3 पॉइंट और चाहिए हैं। सो यहां पर मैं लिखता हूं part of tank filled by smaller tap in 1 hour. Smaller tap एक घंटे में टैंक के कितने पार्ट को फिल करेगी? टोटल टाइम लेती है एक्स आवर्स और एक घंटे में कितना फिल करेगी? सिंपली इसका रेसिप्रोकल हो जाएगा टोटल टाइम का। तो यहां पर आ जाएगा 1 अपॉन में एक्स। जब भी हमें एक घंटे का वर्क फाइंड करना हो तो ये टोटल टाइम का हो जाता है guys reciprocal. Smaller tap total time लेती है एक्स आवर्स टैंक को फिल करने में। अगर एक घंटे में पूछा जाए कितना पार्ट फिल करेगी टैंक का तो ये इसका रेसिप्रोकल हो जाएगा, एक्स का रेसिप्रोकल 1 बाई एक्स। बिल्कुल इसी तरह से part of tank filled by larger tap in 1 hour. एक घंटे में लार्जर टैप टैंक का कितना पार्ट फिल करेगी? टोटल टाइम लेती है एक्स माइनस टेन, तो इसका रेसिप्रोकल हो जाएगा, यहां आ जाएगा 1 अपॉन में एक्स माइनस टेन। एक घंटे में larger tap one upon x minus ten tank के इतने पार्ट को फिल करेगी, भरेगी। बिल्कुल इसी तरह से part of tank filled by both taps in one hour. दोनों टैप एक घंटे में टैंक के कितने पार्ट को फिल करेंगे? टोटल टाइम लेती हैं सेवेंटी फाइव अपॉन एट। इसका रेसिप्रोकल करेंगे अगर एक घंटे का हमें वर्क फाइंड करना है। सो ये है seventy five upon eight, reciprocal हो जाएगा इसका गाइज एट अपॉन में सेवेंटी फाइव। रेसिप्रोकल बिल्कुल सिंपल होता है, डिनोमिनेटर में जो वैल्यू है वो ऊपर चली जाती है और जो ऊपर हमारी वैल्यू होती है वो नीचे चली जाती है। जो भी हमारा फ्रैक्शन होता है ये पलट जाता है। यहाँ पर सेवेंटी फाइव अपॉन एट है, अगर इसको पलटेंगे तो ये हो जाएगा एट अपॉन में सेवेंटी फाइव। अब बिल्कुल सिंपल, एक घंटे में smaller tap one by x part को फिल करती हैं। सो यहाँ पर मैं लिखता हूँ वन अपॉन एक्स प्लस का साइन लगाऊंगा। बिल्कुल इसी तरह से एक घंटे में larger tap one upon x minus ten part को फिल करती हैं, तो यहाँ पर लिखता हूँ वन अपॉन में एक्स माइनस टेन इक्वल्स का साइन लगाएंगे। स्मॉलर टैप ने एक घंटे में इतने पार्ट को फिल किया, लार्जर टैप ने एक घंटे में इतने पार्ट को फिल किया। अगर ये दोनों मिल जाएं, दोनों यहाँ पर प्लस का साइन लगा दिया, यानी ये दोनों मिलके एक घंटे में कितना पार्ट फिल करेंगी, ये यहाँ पर दिया है एट अपॉन सेवेंटी फाइव। सो यहाँ पर इक्वल में आ जाएगा एट अपॉन में सेवन फाइव। अब जो भी हमारी ये इक्वेशन आई है इसको नेक्स्ट पेज पर सोल्व करेंगे, Quadratic इक्वेशन बनाएंगे और उसके बाद x की वैल्यू फाइंड कर लेंगे। सो सोल्व करते हैं। सिंपली यहाँ पर डिनोमिनेटर में x है, यहाँ पर x minus ten है, तो इन दोनों का लेना होगा हमें एलसीएम। एलसीएम लेना बिल्कुल सिंपल है, डिनोमिनेटर में इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो। सो यहाँ पर मैं मल्टीप्लाई कर देता हूँ x multiply में x minus ten. अब ऊपर क्या वैल्यू आएगी, सिंपली इस x को इस वन में मल्टीप्लाई कर दो और यहाँ पर x minus ten है इसको इधर मल्टीप्लाई कर दो, क्रॉस में मल्टीप्लाई कर दो इस तरह से। x minus ten को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये x minus ten ही रहेगा। इसके बाद ये वाला प्लस का साइन हम एज it is लगा देंगे, प्लस का साइन आ गया। अब यहाँ पर जो x है इसको वन से मल्टीप्लाई करूंगा तो ये x ही रहेगा और इक्वल्स टू में एट अपॉन सेवन फाइव ये एज it is. अब आगे सोल्व करेंगे तो सिंपली यहाँ पर x plus में x, x को x में प्लस करेंगे तो ये हो जाएगा टू एक्स, बचेगा यहाँ पर माइनस में टेन, ये एज it is आ जाएगा। ये आ गया माइनस में टेन और डिनोमिनेटर में यहाँ पर मल्टीप्लाई करेंगे, x को x से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा गाइज x का स्क्वायर। इसके बाद x को माइनस टेन से मल्टीप्लाई करेंगे, प्लस माइनस माइनस और x को टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा टेन एक्स और एट अपॉन सेवेंटी फाइव ये एज it is. अब नेक्स्ट स्टेप में सिंपली क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे। यहाँ पर डिनोमिनेटर में 75 है, इसको यहाँ पर ऊपर मल्टीप्लाई कर देंगे और यहाँ पर डिनोमिनेटर में x square minus ten x है, इसको यहाँ पर 8 में मल्टीप्लाई कर देंगे। बिल्कुल सिंपल हमें इस तरह से क्रॉस में मल्टीप्लाई करना है। सो 75 को मल्टीप्लाई करूंगा टू एक्स माइनस टेन से, तो ये आएगा गाइस 75 मल्टीप्लाई में टू एक्स माइनस में टेन इक्वल्स का साइन एज it is. यहाँ पर आएगा हमारा 8 एज it is. 8 के मल्टीप्लाई में हमें करनी है ये वाली टर्म्स। सो यहाँ पर ब्रैकेट के अंदर आ जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस में टेन एक्स। आगे सोल्व करेंगे, सिंपली 75 को टू एक्स से मल्टीप्लाई करूंगा तो ये आ जाएगा 150 और x as it is, minus का साइन लगा लेंगे, ये वाला माइनस का साइन एज it is आएगा। 75 को 10 से मल्टीप्लाई करूंगा तो ये आ जाएगा 750, इक्वल्स का साइन लगाएंगे। 8 को एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई करूंगा तो ये आएगा एट एक्स स्क्वायर। इसके बाद 8 को माइनस टेन एक्स से मल्टीप्लाई करूंगा तो ये आएगा माइनस में एटी एक्स। सिंपली इसे रीअरेंज करेंगे। सबसे पहले लिखेंगे एक्स स्क्वायर वाली टर्म। सो एक्स स्क्वायर वाली टर्म सबसे पहले आ गई हमारी एट एक्स स्क्वायर। इसके बाद एक्स वाली टर्म यहाँ पर है माइनस में एटी एक्स। दूसरी एक्स वाली टर्म यहाँ पर है गाइज वन फिफ्टी एक्स, इसको दूसरी तरफ शिफ्ट करेंगे, यहाँ पर ये प्लस में है, दूसरी साइड शिफ्ट करेंगे तो ये हो जाएगी गाइज माइनस में one fifty x as it is. इसके बाद माइनस में सेवन फिफ्टी है, दूसरी तरफ शिफ्ट किया तो ये हो गया गाइज प्लस का सेवन फिफ्टी और इक्वल्स टू में जीरो। आगे सोल्व करेंगे तो हमारी first term eight x square as it is, इसके बाद यहाँ पर है minus eighty x minus fifty x, दोनों टर्म माइनस में है तो आएगा साइन माइनस का ही, लेकिन दोनों माइनस में है तो ऐड हो जाएंगी। 80 और 150 दोनों ऐड होने पर आएगा गाइज टू थर्टी एक्स इनके साथ एज it is. इसके बाद यहाँ पर ये वाला सेवन फिफ्टी आ जाएगा और इक्वल्स टू में जीरो। ये आ गई हमारी Quadratic इक्वेशन। अब इस Quadratic इक्वेशन पर फैक्टराइज मेथड अप्लाई करके सोल्व करते हैं। सिंपली यहाँ पर एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है 8, यहाँ पर कांस्टेंट टर्म है 750। 8 को 750 से मल्टीप्लाई करेंगे, सो 75 एट ज़ा ये होगा 600। इन दोनों को मल्टीप्लाई करने पर 8 और 750 को मल्टीप्लाई करने पर आएगा गाइज 6000। जो भी हमारा ये 6000 आया है इसके हमें दो ऐसे फैक्टर चाहिए जिनको प्लस या माइनस करने पर 230 आए। सो सिंपली यहाँ पर मैं बता देता हूँ 200 और 30 ये दो फैक्टर हैं, अगर इन दोनों को ऐड करेंगे तो 230 आ जाएगा, लेकिन यहाँ पर माइनस में 230 है तो इन्हें हम लिख सकते हैं माइनस में 200 माइनस में 30, इनको सोल्व करेंगे दोनों यहाँ पर माइनस में है तो माइनस का ही साइन रहेगा, लेकिन दोनों ऐड हो जाएंगे। 200 और 30 को ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा गाइज 230। बिल्कुल सिंपल है, 6000 के हमने दो फैक्टर कर लिए, 200 और 30। अगर इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो 6000 आएगा और अगर इनको माइनस, माइनस की फॉर्म में रख के सोल्व करेंगे तो माइनस में 230 आएगा। हमारी कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है। जो हमारी मिडल टर्म है माइनस टू थर्टी एक्स, इसको हम स्प्लिट कर देंगे minus two hundred x minus thirty x इस फॉर्म में। सो इसको सोल्व करते हैं। यहाँ पर सोल्व करने में हमारी first term eight x square ये एज it is आएगी। इसके बाद जो हमारी मिडल टर्म है माइनस टू थर्टी एक्स, इसको हम इस फॉर्म में स्प्लिट करेंगे तो ये आएगी माइनस में टू हंड्रेड एक्स माइनस में थर्टी एक्स। इसके बाद हमारी कांस्टेंट टर्म है यहाँ पर सेवन फिफ्टी, सो यहाँ पर लिखेंगे प्लस का सेवन फिफ्टी और इक्वल्स टू में जीरो एज इट इज। आगे सोल्व करेंगे सिंपली, जो हमारी स्टार्टिंग वाली दो टर्म है इनमें से कॉमन लेंगे। कॉमन क्या आ रहा है यहाँ पर, एक्स, यहाँ पर भी एक्स है, यहाँ पर भी एक्स है, सो एक्स कॉमन आ गया। अब 8 के टेबल में 8 भी आता है और 200 भी आता है, तो यहाँ पर 8 कॉमन आ जाएगा। एट एक्स स्क्वायर में से एट एक्स कॉमन ले लेंगे तो यहाँ पर बचेगा गाइज एक्स, इसके बाद माइनस का sign as it is. Two hundred x में से एक्स कॉमन ले लिया और 8 कॉमन ले लिया तो यहाँ क्या बचेगा, सिंपली 8 के टेबल में 200 आता है 25 टाइम्स पर, सो यहाँ पर आएगा 25। अब बिल्कुल इसी तरह से जो हमारी लास्ट वाली दो टर्म है इनमें से भी हमें कॉमन लेना होगा। सिंपली यहाँ पर माइनस का साइन है तो सबसे पहले माइनस का साइन लगा देंगे। यहाँ पर है गाइस 30 और यहाँ पर है 750, दोनों सेम टेबल में आते हैं। 30 30 के टेबल में आता है और 750 ये भी 30 से डिविजिबल है। सो यहाँ पर 30 कॉमन ले लेंगे, बचेगा क्या, माइनस थर्टी एक्स में से माइनस थर्टी कॉमन ले लिया तो यहाँ पर बचेगा गाइज एक्स। अगर हमने माइनस कॉमन ले लिया है तो जो भी अंदर की वैल्यू होंगी उनके साइन चेंज हो जाएंगे। यहाँ पर माइनस में था प्लस हो गया, ये वाला प्लस में है तो ये हो जाएगा गाइज माइनस में। और अगर 750 को 30 से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर आएगा 25, इसके बाद इक्वल्स टू में 0। जो हमने ये रफ वर्क किया है इसको रब करता हूँ। यहाँ पर ब्रैकेट में x minus twenty five, यहाँ पर भी x minus twenty five, सो ये कॉमन आ जाएगा। ये आ गया x minus में 25 कॉमन। इसके अलावा जो भी बचता है यहाँ पर एट एक्स, यहाँ पर माइनस थर्टी, इसको इकट्ठा एक ब्रैकेट में लिख लेंगे, एट एक्स माइनस में थर्टी इक्वल्स टू में जीरो एज इट इज। अब सिंपली ब्रैकेट को हटाएंगे तो हमारी वैल्यू आएगी x minus twenty five equals to में रखेंगे जीरो। बिल्कुल इसी तरह से यहाँ पर भी ब्रैकेट हटाएंगे, एट एक्स माइनस में थर्टी और इक्वल्स टू में जीरो। यहाँ से x की वैल्यू फाइंड करेंगे, x एज इट इज आएगा, माइनस ट्वेंटी फाइव को दूसरी तरफ शिफ्ट करेंगे तो ये हो जाएगा गाइज प्लस का ट्वेंटी फाइव। एक्स की एक वैल्यू मिल गई हमें ट्वेंटी फाइव, दूसरी वैल्यू यहाँ से फाइंड करेंगे। सो यहाँ पर भी x हमारा एज it is आएगा, इक्वल्स का साइन लगाएंगे, x के साथ यहाँ पर थर्टी माइनस में है, दूसरी साइड भेजेंगे तो ये हो जाएगा गाइज प्लस का थर्टी। x के साथ यहाँ पर एट माइ सॉरी मल्टीप्लाई में है, दूसरी साइड भेजेंगे तो ये हो एट हो जाएगा डिवाइड में। सो x की सेकेंड वैल्यू वैल्यू मिल गई हमें थर्टी अपॉन में एट। यहाँ पर जो हमारी x की वैल्यू फ्रैक्शन में आई है इसको यहाँ पर कैंसिल करेंगे। सिंपली एट वन ज़ा एट, एट के टेबल में थर्टी नहीं आता है, थर्टी से कम क्या आता है, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर। इसके बाद पॉइंट लगा लेंगे, थर्टी में से ट्वेंटी फोर को माइनस करेंगे तो आएगा सिक्स, सिक्स के पीछे जीरो लगा देंगे। इसके बाद एट सेवन ज़ा हो जाएगा गाइज फिफ्टी सिक्स, सेवन टाइम्स पर फिफ्टी सिक्स आएगा, सिक्सटी में से फिफ्टी सिक्स को माइनस करेंगे तो बचेगा फोर, फोर के पीछे जीरो लगा लेंगे क्योंकि हम पॉइंट पहले ही लगा चुके हैं। फोर के पीछे जीरो लगाएंगे तो हो जाएगा फोर्टी, एट के टेबल में फोर्टी आएगा फाइव टाइम्स पर, फाइव ज़ा पर, सो यहाँ पर आ जाएगा फाइव। सिंपली जो हमारा थर्टी है जब हम इसको एट से कैंसिल करेंगे तो आएगा थ्री पॉइंट सेवन फाइव। पीछे वाले पेज पर लेट किया था एक्स आवर्स में स्मॉलर टैप टैंक को फिल करती है। सो यहाँ पर मैं लिखता हूँ time taken by smaller tap. पीछे वाले पेज पर हमने इसको एक्स लेट किया था, सो एक्स की हमारे पास दो वैल्यू आती हैं ट्वेंटी फाइव और थ्री पॉइंट सेवन फाइव। इनमें से कौन सी वैल्यू करेक्ट होगी ये फाइंड करने के लिए सिंपली इसको अभी नहीं लिखते हैं, इससे आगे वाले पॉइंट पर आते हैं time taken by larger tap, जो पीछे वाले पेज पर आया था गाइज एक्स माइनस टेन। अगर यहाँ पर मैं x की जगह पर थ्री पॉइंट सेवन फाइव रखता हूँ, इस x की जगह पर थ्री पॉइंट सेवन फाइव आ गया, माइनस में टेन, थ्री पॉइंट सेवन फाइव में से अगर टेन को माइनस करूंगा तो ये माइनस में आएगा और टाइम कभी भी माइनस में नहीं होता है। सो इस x की वैल्यू को रिजेक्ट कर देंगे, x की करेक्ट वैल्यू हो जाएगी हमारी ये ट्वेंटी फाइव। सो यहाँ पर time taken by smaller tap, इसका आंसर आ जाएगा गाइज ट्वेंटी फाइव आवर्स। और इसके बाद time taken by larger tap, larger tap में x की वैल्यू यहाँ पर पुट करेंगे, x minus ten है, सो x की जगह पर मैं पुट करता हूँ ट्वेंटी फाइव और माइनस में टेन करूंगा तो ये आएगा गाइज फिफ्टीन आवर्स। जो स्मॉलर टैप है वो ट्वेंटी फाइव आवर्स लेती है टैंक को फिल करने में और जो लार्जर टैप है वो टैंक को फिल करने में लेती है फिफ्टीन आवर्स। यही हो जाएंगे गाइज हमारे दोनों आंसर्स।